के लिए पूरी भारतीय जनता पार्टी खड़ी हुई है उनके सामने।
लेकिन विनोद अग्निहोत्री जी, आपने तीनों पॉलिटिकल पार्टी के नेताओं को सुना, बीजेपी को, कांग्रेस को, आम आदमी पार्टी को। अब तीनों की बातों से एक जर्नलिस्ट के तौर पर आपका ओपिनियन क्या निकलता है? क्योंकि बीजेपी जिस हिसाब से आम आदमी पार्टी को एक्सपोज कर रही है, यह सवाल आता है क्या आम आदमी पार्टी के एंट्रेंस डेरी सहमी है? कांग्रेस जो दावा कर रही है ग्राउंड रूट पर कांग्रेस मजबूत दिखा रही है, आलोक जी उसको जीरो सीट दिखा रहे हैं, केजरीवाल जी आम आदमी पार्टी को क्या कांग्रेस को कहते हैं कि ये तो पांच सीटों पर सिमट जाएंगे। तो इन दावों, इन हकीकत के बीच में यह चुनाव कितना अलग है और इस चुनाव को कैसे आप देख रहे हैं जर्नलिस्ट के तौर पर?
देखिए, दावे प्रतिदावे तो राजनीतिक दलों का अपना काम है, अपना कर्तव्य है कि वो अपने विरोधी के खिलाफ दावे करेंगे और अपने पक्ष में दावे करेंगे। देखिए, गुजरात में, गुजरात जो है 2002 के बाद से नरेंद्र मोदी जी का वैसे ही होम टर्फ है राजनीति के क्रिकेट में, जैसे सचिन तेंदुलकर का मुंबई मान लीजिए। और 2002 के बाद से जितने चुनाव हुए हैं अभी तक, चाहे वो विधानसभा के हों चाहे लोकसभा के हों, वो आखिर में आते आते मोदी जी के ऊपर ही आके टिक जाते हैं और मोदी बनाम आदर्श हो जाता है।
जी।
मैं तो कम से कम जितने चुनाव मैंने कवर किए अब तक, सब में यही हुआ है। और ये चुनाव भी आखिर आते आते मोदी जी वर्सेस आदर्श ही होगा। इसलिए जो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, वो मोदी जी पर आश्रित है गुजरात में, और कांग्रेस और आम आदमी पार्टी को मोदी जी पर ही निशाना लगाना है। अब ये गुजरात की जनता तय करेगी। लेकिन मैं दो तीन बातें शॉर्ट में स्थापित कर दूं। ये भी सही है कि 2002 के बाद जो अधिकतम 127 सीटें जीती थी भारतीय जनता पार्टी ने, उसके बाद से लगातार उसकी सीटें कम हुई हैं और 2017 में निन्यानवे पे आके रुक गई। इस बार पूरी कोशिश है कि ये 127 का जो रिकॉर्ड है, मोदी जी का अपना रिकॉर्ड है, वो बीजेपी तोड़ना चाहती है।
जी।
और बीजेपी के दावा तो माधव सिंह सोलंकी का जो एक सौ उनचास सीटों का रिकॉर्ड है वहां तक पहुंचने का भी है। लेकिन क्या ये हो पाएगा?
नहीं तो इसके पीछे कोई आधार है या सिर्फ दावा है सर?
नहीं, दावा तो देखिए हर चुनाव में, पिछले चुनाव में भी डेढ़ सौ पार का दावा किया था अमित शाह जी ने, मुझे अच्छी तरह याद है, डेढ़ सौ पार का।
जी।
तो बीजेपी हमेशा दावे करती है और, और हमेशा बड़े दावे करके ही लक्ष्य को पाया जाता है। लक्ष्य है बहुमत पाना, तो बहुमत तो पा ही लिया था उन्होंने।
जी।
लेकिन आधार की जहां तक बात है, वो आधार, एकमात्र आधार अगर गुजरात में कुछ है तो नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता है। और उसके अलावा बाकी 127 साल की एंटी इनकम्बेंसी भी है, 127 साल के तमाम सारे और कारण है, पार्टी के भीतर भी पुराने लोगों के टिकट कटे और नए लोग सामने लाए गए, तो सब चीजें होती हैं।
अच्छा विनोद जी, एक एक सवाल मेरे मन में और आ रहा है सर, और यह सवाल देश भर में बहुत लोग जानना भी चाह रहे होंगे।
कांग्रेस पार्टी जी
हर पार्टी अपने आप को मुसलमानों का रहनुमा बनाती है, और यह सवाल मैं पूछ रहा हूं क्योंकि गुजरात में कहा जाता है कि वहां ध्रुवीकरण की पॉलिटिक्स होती है, जितना ज्यादा ध्रुवीकरण हो जाएगा उतना उस पार्टी को फायदा होता है।
जी
आप अगर आंकड़े गलत हो तो आप करेक्ट कर दीजिएगा। जो मैंने एक आंकड़ा निकाला, 27 साल में बीजेपी ने एक टिकट नहीं दिया, इस बार कांग्रेस ने भी केवल छह मुस्लिम उम्मीदवारों को उतारा है और आम आदमी पार्टी ने दो टिकट दिया है। तो क्या हिंदुत्व आधारित गुजरात की सियासत हो गई है, मुसलमानों के करीब जाने में डर लगता है, ऐसा आपको लग रहा है? या फिर जो बात वो लोग कह रहे हैं कि नहीं नहीं, टिकट जीतने वाले प्रत्याशी को लेकर होता है और जो जीत कर देगा हम तो उसी को चुनेंगे, क्या फर्क पड़ता है वो हिंदू है मुसलमान है?
नहीं नहीं, देखिए, ये तो जीतने वाले को देंगे, ये तो पार्टियां कहती हैं, पार्टियों की नीति होती है। लेकिन अगर आपके नेता का इतना करिश्मा है, आपकी पार्टी का इतना मजबूत तंत्र है कि कोई भी जीत सकता है उसके टिकट पर, तो क्यों नहीं किसी अल्पसंख्यक को टिकट देना चाहिए? नुमाइंदगी होनी चाहिए। खाली जो है आप योजनाएं ले आए और कहते हैं सबको फायदा हो रहा है तो वही हो गया। जैसे हमारे गांव में कहावत है कि बहुरिया जो है देहरी ना लागे घर तुम्हारा ही, मतलब देहरी के इधर मत आना, घर तुम्हारा है। तो आप योजनाओं का लाभ दीजिए, लेकिन साथ साथ सत्ता में हिस्सेदारी भी तो दीजिए। और ये जिम्मेदारी राजनीतिक पार्टियों की है, ये भाजपा की भी है, कांग्रेस की भी है, आम आदमी पार्टी की भी है। अगर उनका तंत्र, उनके नेताओं की लोकप्रियता इतनी है कि वो किसी को भी चुनाव जिता सकते हैं, तो किसी मुस्लिम को क्यों नहीं जिता सकते? और मुस्लिम हो, ईसाई हो, मैं तो कहता हूं अब, अब मुसलमान तो फिर भी अट्ठावन लाख हैं, अरे पांच लाख की आबादी वाले अगर कोई समुदाय है उसका भी कोई उम्मीदवार जीत, जीत के जाना चाहिए, उसकी भी नुमाइंदगी होनी चाहिए, ये जिम्मेदारी है। और जहां तक ये बात है कि हिंदुत्व की बात, तो गुजरात तो शुरू से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लिए हिंदुत्व की प्रयोगशाला रही है और हिंदुत्व एक बड़ा मुद्दा रहा है। अब आप देखिए आम आदमी पार्टी जो है बिल्किस बानो पर बिल्कुल खामोश है, वो नहीं बोल रही है।
अब देखिए, मेरे पास जानकारी आई है कि एक ईसाई व्यक्ति को टिकट दिया गया है, मुसलमान को नहीं दिया बीजेपी की तरफ से, लेकिन ईसाई व्यक्ति को टिकट दिया गया है।
नहीं, अच्छी बात है, अगर दिया गया तो अच्छी बात है, बिल्कुल इसका मैं स्वागत करता हूं, मैं तो कह रहा हूं देना चाहिए। लेकिन चूंकि पूरी राजनीति हिंदू मुस्लिम नैरेटिव पे चलती है गुजरात की, तो इसलिए मुसलमानों से परहेज करने लगी ये पार्टियां, और ये राजनीति, ये लोकतंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है।
ठीक है, हम इसका फैसला जनता पे छोड़ देते हैं, जनता समझे कि इसके पीछे वजह क्या हो सकती है। सियासतदानों ने अपने तरीके से कह दिया। लेकिन के के शर्मा जी, आपने आलोक जी को भी सुना, आपने कुलदीप जी को भी सुना, दोनों ने बार बार दो चीजें उठाई।
जी।
एक, गुजरात मॉडल जो है वो खोखला मॉडल है, वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मोरबी की घटना को आप लोग छिपाना चाह रहे हैं, जो डेंट हुआ था, जो लोगों की मौतें हुई थी, उसको आप छिपाना चाह रहे हैं, इसीलिए प्रधानमंत्री से आप लोगों ने अतिरिक्त जोर लगवाया है। एक एक दिन में चार चार सभाएं, दो दिन में आठ जनसभाएं, इसके अलावा मंदिर से मंदिर अलग जाना। तो क्या आपके पास काम कम है इसलिए इतने सबसे बड़े पॉपुलर नेता को आप लोगों ने पुश कर दिया? और मोरबी की घटना पर आप लोगों ने क्या किया है जो जनता आपको वोट दे?
शुभांकर जी, शुभांकर जी, शुभांकर जी, मोरबी को दबाने के लिए तीन तीन मुख्यमंत्री को लगाया गया है।
नहीं नहीं, शुभांकर जी,
के के शर्मा जी सुन लेते, कुलदीप जी सुन लेते एक बार। जी शर्मा जी।
शुभांकर जी, मैं बिल्कुल कहता हूँ मोरबी की मोरबी की घटना बहुत दुखद घटना है और उन परिवारों के प्रति हमने संवेदना भी व्यक्त की और निश्चित रूप से उसकी जांच भी बैठी हुई है, जांच भी हो रही है, दोषियों को पकड़ा भी जा रहा है और जो दोषी हो पकड़े भी जाएंगे। लेकिन मैं केवल आपको इतना कहना चाहता हूं कि अभी जो मैं सुन रहा था आलोक जी को भी और आम आदमी पार्टी के लोगों को भी, 27 साल की एंटी, अरे भाई 27 साल से गुजरात की जनता ने आपको क्यों बाहर रखा है? छह छह बार आपको चुनाव क्यों हरवा दिया? क्यों हरवा दिया? इसलिए क्योंकि आपके नेतृत्व की, आपकी पार्टी के कोई विश्वसनीयता ही नहीं बची है और केवल केवल गुजरात में नहीं बची है, पूरे देश में नहीं बची। तब ये आपके हालात बने हैं ना। अभी इन्होंने नोटबंदी का जिक्र किया, नोटबंदी के बाद तो 2019 के चुनाव हुए, हम दो सौ बहत्तर सीट जीते थे, दो से जनता ने आशीर्वाद देके हमको 303 सीटें दिया, तो जनता का तो विश्वास हमारे प्रति था ना, हमारे लोग नेतृत्व के प्रति है ना, हमारी नीतियों के प्रति है ना।
नहीं, लेकिन के के शर्मा जी ये बात सच है कि आप जीत गए, लेकिन इससे वो सवाल तो नहीं खत्म हो जाएंगे ना सर।
फिर एक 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 सुनिए मेरी, नहीं सवाल, मेरी बात सुनिए ना, निर्णय कौन करेगा शुभांकर जी, निर्णय कौन करेगा?
आप बा, आप ही बात पूरी कीजिएगा सर, कोई और नहीं बोलेगा
आप बीच में बार बार बोल रहे हैं, मैं आपसे कह रहा हूं मेरी बात तो पूरी होने दीजिए। आपको मैं कह रहा हूं आसाम का चुनाव हुआ, उसके बाद अभी जो है उत्तर प्रदेश का चुनाव हुआ, उत्तराखंड का चुनाव हुआ, गोवा का चुनाव हुआ, मणिपुर का चुनाव हुआ। जनता हमें क्यों आशीर्वाद दे रही? इसलिए दे रही है क्योंकि हम जनता को डिलीवर कर रहे हैं, विकास के काम करके हम दे रहे हैं, जनता के, जनता का जनसमर्थन हमको मिल रहा है। इनके कहने से क्या है? अभी यही आप पार्टी जो है क्या रही है, अभी उत्तर प्रदेश में इन्होंने 350 सीट लगी लड़े, तो यही यही पूरा हवा बना के रखा था पोस्टर और बैनर से, 345 सीटों में जमानत जब्त हो गई। उत्तराखंड में शत प्रतिशत सीटों में जमानत जब्त हो गई।
जी।
इनके मुख्यमंत्री का कैंडिडेट जो था आज हमारी पार्टी में चुनाव प्रचार कर रहे हैं। आप हिमाचल का चुनाव देखिए, हिमाचल से ये जो है चुनाव चालू होने के पहले क्या कर रहे थे, ये गुजरात यहां पंजाब से बस भर भर के वहां भीड़ जमा करके यही हो हल्ला मचाए हुए थे। जैसे चुनाव आया उठ के भाग खड़े हुए, वो तो मैदान में ही नहीं टिके ये लोग वहां पर।
ठीक है।
और कांग्रेस का तो कहीं कुछ अता ही पता नहीं था। इनके नेतृत्व, कांग्रेस के नेतृत्व तो इतनी उदासीनता हिमाचल की जनता से कि प्रचार तक करने नहीं गए राहुल गांधी वहां पर।